नमस्कार, आदाब, NewsClick में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे जो स्कीम वर्कर्स का और आंगनवाड़ी वर्कर्स का देश में बहुत अलग-अलग राज्यों में प्रोटेस्ट चल रहे हैं उनके बारे में। और इस बारे में बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं आईफ़ा की general secretary A R Sindhu. NewsClick में आपका बहुत बहुत स्वागत। तो सबसे पहले तो इसी चीज़ से शुरू करते हैं कि ये आंगनवाड़ी वर्कर्स और स्कीम वर्कर्स के जो देश में अलग-अलग हिस्सों में बहुत बड़े प्रोटेस्ट चल रहे हैं उसके बारे में थोड़ा सा बताएं।
ये अभी के दौर में जो और पिछले जो दो साल ये कोरोना काल हुआ था, उसमें सबसे ज़्यादा ये देश के अंदर में जो काम किया है वो स्कीम वर्कर्स, खास तौर आंगनवाड़ी और asha workers, और उसके साथ में जो मिड डे मील वर्कर्स भी है, ये जो देश की बुनियादी सेवाएं जो दे रहे हैं। और सबसे ज़्यादा ये कोरोना काल में इनको सेवाएं लोगों की ज़रूरत था और इन्होंने काम किया है। और विदाउट इवन जो प्रोटेक्टिव मेजर्स के ये अपने जान कुर्बान करके किया है। काफ़ी आंगनवाड़ी वर्कर्स का, asha workers का मौत भी हुआ है कोरोना से, और सरकार उसको फ्रंटलाइन वर्कर का दर्जा भी नहीं दे रहे थे कि इवन आंगनवाड़ी को तो 2020 अक्टूबर, 21 अक्टूबर में ही उन्होंने फ्रंटलाइन वर्कर घोषणा किया है। तो ये एक जो है कि काम का प्रेशर भी बहुत ज़्यादा लोगों में गया है, और उसके साथ में बहुत ज़्यादा महंगाई और सरकार का जो ये नीतियाँ हैं कि इनको वर्कर का दर्जा भी नहीं दे रहे, ना कोई सामाजिक सुरक्षा, ये सारा मिलके एक और माहौल जो देश के अंदर में आम जनता में भी है और ये क्रिएट हुआ है। तो वैसे ही एक बहुत बड़ा उभार आ रहा है कि आंदोलनों का, और ये कोरोना का शुरुआत से ही शुरू हुआ था कि अभी जो चौबीस मई 2020 में ही जो सारे फ्रंटलाइन वर्कर्स ने हमें सुरक्षा चाहिए, फूल नहीं है करके आंदोलन शुरू किया था। और इस बीच में दो दो बार ऑल इंडिया लेवल का स्कीम वर्कर्स की हड़तालें हुई है कोरोना काल में ही, तो उसकी एक कंटिन्यूटी है। अभी पिछले बजट भी जो आया था सेंट्रल गवर्नमेंट का, उसके अंदर में ये वर्कर्स का कोई भी मुद्दा नहीं हुआ, उनका कोई वेज में और वर्किंग कंडीशन में इंक्रीज नहीं हुआ। उसके अतिरिक्त जो है ये योजनाएं हैं उसका निजीकरण और एक जो बजट कटौती का बड़ा एक प्रॉब्लम है, वो स्कीम ही खतरे में है। तो ये एक जो कारण है कि अलग-अलग जगह में ये आंदोलन हो रहा है और ये सबसे ज़्यादा आंगनवाड़ी का और asha workers का हो रहा है।
अ, <clears throat> तो आपने जैसे पैंडेमिक काल की और ये कोरोना काल की बात की, तो इस टाइम में किस तरीके से इन वर्कर्स को एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा या जो भी ख़तरनाक काम करने पड़े और उनके थोड़े अगर आप बता पाएँ कि अ, इस टाइम में आप लोगों ने जो आंदोलन लड़े उसमें कुछ जो जीत हासिल की गई हो, अ, उसके बारे में अगर आप थोड़ा बताएं।
सबसे पहले एक तो है कि पैंडमिक का हेल्थ रिलेटेड जो सर्विसेज है उसमें जो है कि इवन जो पहले में ये शुरुआत से ही माइग्रेंट वर्कर्स जो वापस जाए उनको क्वारंटाइन सेंटर्स में से लेके और उनका रिपोर्टिंग, विदेश से जो आ रहे रिपोर्टिंग, घर घर में जाके उसका सर्वे करके, क्योंकि लोगों को तो घर के अंदर में रोका गया था और बाहर जाने में लोगों का इतना डर का एक माहौल था, उस टाइम में आंगनवाड़ी वर्कर्स और asha workers को सड़क में उतारा है। और ये भी नहीं कि वो उनको सरकार ने खुद वो काम पे दिया है और इंक्लूडिंग पुलिस का हरासमेंट घर में जाने बाहर जाने का, घर से बाहर जाने का, और जो जनता ने भी अटैक किया कि वो कोरोना से ही वो डर रहे थे, तो ये सारा झेलते हुए ये काम किया था क्वारंटाइन सेंटर में। फिर उनका जो उसके बाद में एक एक लेवल में जो कोरोना का जो सरकार का जो ये फाइट हुआ था हेल्थ डिपार्टमेंट का, उसमें ड्यूटियां हैं, क्वारंटाइन सेंटर में ड्यूटी, फिर इनको घर घर जाके इवन बुखार है कि नहीं ये देखना, अलग अलग जैसा ड्यूटीज हो रहे थे। आंगनवाड़ी वर्कर्स को भी asha workers के साथ में लगाया था। और आंगनवाड़ी वर्कर्स को इसके अलावा जो है कि ये जो बेसिक जो न्यूट्रिशन जो देने थे वो टेक होम रेशन के तहत ड्राई रेशन देने का था, तो वो ड्राई रेशन घर घर पहुंचाना था, क्योंकि बच्चे को और बेनिफिशरीज को सेंटर में नहीं बुला के, सेंटर तो खुल भी नहीं रहे थे, तो एक एक घर में जो है कि ये ऐसा सामान उठा के पहुंचाना का काम इन्होंने किया है वर्कर और हेल्पर ने। और even mid day meal worker ने जो उस टाइम में जो घर घर में रेशन पहुंचाने का काम किया। ये फूड और हेल्थ जो बेसिक सर्विसेज है वो जनता में पहुंचाने का इनका बहुत बड़ा एक भूमिका रहा है। और हेल्थ का जो ये कोरोना का जो फाइट है, और उसके बाद में वैक्सीनेशन जब वो शुरू हो गया तो पूरा वैक्सीनेशन का काम इसको उठा के गांव के अंदर में भी लेके जाना और लोगों को वैक्सीनेशन सेंटर में लेके आना, ये पूरा का पूरा काम ही काम में किया है। और उसके शुरुआत में जो है सबसे ज़्यादा ये था कि प्रोटेक्टिव गियर का था ना कोई सैनिटाइज़र मास्क से लेके जो इवन जो क्वारंटाइन सेंटर्स के अंदर में या हॉस्पिटल्स के अंदर में जो पेशेंट्स को लेके जाना, पीपीई किट समेत जो चाहिए था वो तो नहीं दे रहे थे। तो अलग अलग जगह में तो उसका जो लोकल लेवल भी प्रोटेस्ट हुआ है, ऑल इंडिया लेवल पे तो हम लोग तो दे ही रहे थे, और प्रोटेस्ट मास प्रोटेस्ट भी किस तरीके से करेंगे, जो लोग मोबिलाइज भी नहीं होता हो सकता था। लेकिन इसके बावजूद भी ये आंदोलन हुआ है, घरों में से शुरू करके और सड़क में से एक एक करके शुरू करके, और वो प्रेशर भी बिल्डअप हुआ था। तो सबसे पहले जो सरकार की जो तरफ से जो ओनली फॉर asha workers का हज़ार रुपये का एक जो रिस्क अलाउंस हम बोलते हैं और सरकार प्रोत्साहन राशि बोलते हैं, वो घोषणा हुआ था। और वो एक ये है। और जो पूरा डेढ़ साल आंदोलन करके आंगनवाड़ी वर्कर्स को घोषणा करवा पाया ताकि उनको ये इंश्योरेंस का जो पैसा फिफ्टी लाख उन्होंने घोषणा किया वो दे दे, लेकिन वो भी लागू तो नहीं हो रहा है, सरकार की घोषणाएं हैं।
इवन जो हज़ार रुपए का जो बढ़ोतरी asha workers का हुआ वो छः महीने के लिए, फिर यही है। अभी जो लास्ट सितंबर में उन्होंने वो फिर बंद कर दिया था। और जहाँ वैक्सीनेशन का डोर टू डोर कैंपेन चल रहे थे और तीसरी लहर भी जब आए तो बहुत बड़े पैमाने पे फिर आंदोलन करके सड़क में उतार के, इवन जो है कोरोना का अगर आपने काम बंद कर दिया तो हम कोरोना का काम नहीं करेंगे, तो ये करके कार्य बहिष्कार, जो कोरोना ड्यूटी को बहिष्कार करके ही उसको वापस दिला पाया है। इवन एट लोकल लेवल और राज्य लेवल पे भी सरकारों से ये कोविड के टाइम में महाराष्ट्र में बड़ा आंदोलन हुआ, तेलंगाना में, आंध्रा में हुआ है, अलग-अलग स्टेट में जो स्टेट गवर्नमेंट्स भी asha workers का उत्तराखंड में हुआ, पंजाब में हुआ, तो वो स्टेट गवर्नमेंट से भी जो asha workers ने को, के लिए कुछ अतिरिक्त वेतन प्राप्त किया है। आंगनवाड़ी का भी वही सही है, पंजाब में हुआ, ये अलग-अलग राज्यों में हुआ है और अभी भी ये आंदोलन का एक स्तर में चल रहा है।
तो अभी जो फ़िलहाल हरियाणा में और दिल्ली में भी आंगनवाड़ी वर्कर्स के बहुत बड़ा प्रोटेस्ट चल रहा है, उसके बारे में थोड़ा सा बताएँ कि उनका स्पेसिफिक मांग क्या है।
ये जो 2017 के दौर में आप देखेंगे तो बहुत बड़े आंदोलन अलग-अलग स्टेट में हुआ है और जो संगठनों का ताकत है उसी के मुताबिक राज्य सरकारों से कुछ लिए पाया है। और उसके बाद में उसी के कंटिन्यूटी में ऑल इंडिया लेवल पे बहुत बड़ा आंदोलन खड़ा होकर 2018 में सेंट्रल गवर्नमेंट मोदी सरकार को सितंबर में एक घोषणा करना पड़ा। उसके पहले बहुत बड़ा मजदूर किसान रैली जो दिल्ली में किया था citu और किसान सभा के और खेत मजदूर यूनियन के नेतृत्व में, उसके तुरंत बाद में ये घोषणा हुआ है। तो उस टाइम में बहुत सारे राज्य सरकारें जो 2017 और 18 में जो अपनी तरफ से बढ़ाया है वो ये बढ़ोतरी लागू नहीं कर पाया। जैसे पंजाब ने नहीं किया, हरियाणा ने नहीं किया, दिल्ली ने नहीं किया, मध्य प्रदेश ने नहीं किया। तो ये अलग-अलग राज्यों में फिर उसके बाद में वो एक गुस्सा था, लेकिन वो तुरंत ही कुछ पैसा बढ़ाया है तो वो लोगों में वो आंदोलन का उतना ये ताकत नहीं बना फिलहाल। तो वो अपनी ट्रेड यूनियन मूवमेंट की एक कमजोरी है और उसको चलते हुए और ये महंगाई बढ़ गया और काम बढ़ गया, ये कोरोना काल का जो वर्क प्रेशर है और ये डिजिटलाइजेशन के नाम पे बहुत ज़्यादा ये कर रहे हैं, वेयर एक्चुअल पोर्ट न्यूट्रिशन का पैसा कम हो गया है। और इसके अतिरिक्त जो है प्री स्कूल के नाम पे एन जी ओज़ को करना प्राइवेटाइजेशन का एक बहुत बड़ा खतरा भी हुआ है। तो ये एक दोबारा बहुत बड़ा आंदोलन का एक माहौल बना है और कुछ राज्य सरकारों ने तो बहुत ज़्यादा एडवांस करके इसमें जा रहे हैं। तो इसमें एक जो एक आंदोलन का माहौल बना है। और हरियाणा का हम अगर बोलेंगे तो इसके साथ में और जो दो घोषणा हुआ था।
2018 की जो हरियाणा की जो आंदोलन हुआ उसमें जो स्टेट गवर्नमेंट ने वो खट्टर का खुद ही गवर्नमेंट में ने वो उन्होंने उनके साथ में एग्रीमेंट किया था कि वो ईयरली एक जो है वेतन बढ़ोतरी, एनुअल इंक्रीमेंट बोले या कुछ है, वो पैसा बढ़ोतरी करेंगे। और दूसरे उन्होंने ये बताया था कि हम ये वर्कर्स और हेल्पर्स को स्किल्ड और अनस्किल्ड की कैटेगरी में लेके आएंगे। तो ये उस टाइम में एक्चुअली हमारी आंदोलन का ही कमी है कि वो वो घोषणा के जो ऑर्डर निकला है उसके अंदर स्किल्ड अनस्किल्ड का कैटेगरी और ये चीज़ नहीं था। लेकिन ये कि जो जो एक्चुअल पैसे का इंक्रीज़ हुआ था कि वो एक यूनियन ने वापस कर दिया उसमें से, और वो फिर वो एक मूड नहीं बनता है कि कंटिन्यूसली इनडेफिनिट स्ट्राइक चलाने का, तो इसलिए वो उस टाइम में नहीं हो पाया। अभी ये माहौल के अंदर में वही मांग कर रहे हैं। 2018 में सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो बढ़ोतरी किया वो कर लो, और आपने खुद जो घोषणा किया असेंबली के अंदर वो लागू करो कि एक तो है एनुअल इंक्रीमेंट। और ये 2019 में एक बार और आंदोलन करके एक साल में हरियाणा वाले एक एनुअल इंक्रीमेंट लिया था, लेकिन वो उसके बाद में फिर नहीं दे रहे थे। तो ये सारे ये डिमांड लेके है, लेकिन वो बातचीत के लिए भी तैयार नहीं है। हड़ताल का नहीं, बातचीत उससे पहले भी होता है, नोटिस ट्रेड यूनियन के तरीके से हम डिमांड करते हैं, मीटिंग करने का मांग करते, कभी नहीं होता है। तो अल्टीमेटली जो लास्ट वेपन है हड़ताल में, तो वो हड़ताल में गया है। उसके बाद में भी 20 दिन तक तो वार्ता के लिए नहीं बुलाया खट्टर सरकार, और वही ये काम हो रहा है कि अभी अभी भी चल रहा है, और बीच में कुछ घोषणा किया। तो ये अगर हम आप भी तुम्हें दो बार का पैसा देंगे तो ये 1500 नहीं देंगे, इस तरीके का जो बार्गेन चल रहे हैं, वेर की उनकी सबसे ज़्यादा काम की ज़रूरत है आज के दिन में। दिल्ली के अंदर में भी यही हुआ है। केजरीवाल सरकार तो एकदम जो है ट्रेड यूनियनों से बात ही करने करते नहीं है, बिल्कुल नहीं बात करते। और पिछले बार में भी जो 2018 17 में जो बड़ा आंदोलन हुआ है उस टाइम में भी अलग-अलग यूनियनों ने हड़ताल में थे, हमारी यूनियन भी हड़ताल में थी, और वो किसी यूनियन को वार्ता पे नहीं बुलाया, और वो कुछ लोगों को बुला के ऐसे एक तरफा घोषणा किया है कि वो पैसे का बढ़ोतरी का और डबल कर दिया करके बहुत ज़्यादा ये हुआ। तो एक बार ऐसा पैसे का बढ़ोतरी का ऑर्डर आने के बाद में वो आंदोलन का मूड नहीं बनता है, इसलिए वो बार्गेनिंग नहीं हुआ पाया। तो ना जो मेनली जो दो यूनियनें कर रहे हैं वो दोनों को नहीं बुलाया था, हमारे यूनियन को भी नहीं बुलाया था, लेकिन वो आंदोलन में कुछ हासिल हुआ है, वो आप प्रेशर से ही हुआ है, ये हुआ था। और उसके बाद में जो छः छः महीना तनख्वाह नहीं मिल रहे हैं, और अभी जो है कि ये इसके अंदर में कुछ स्किल डेवलपमेंट केंद्र खोल रहे हैं, प्राइवेट एजेंसी को आंगनवाड़ी केंद्र को दे रहे हैं, बहुत ज़्यादा इन लोगों को तंग किया जा रहा है, और सीसीटीवी लगाना जैसा ऐसा मेजर्स ले रहे हैं। पॉपुलिस्ट लोगों में अपना नाम कमाने के लिए एकदम विजिट कर लो, लोगों को एकदम निकाल दो, इस तरीके से रवैया कर रहे हैं केजरीवाल।
तो उसी के खिलाफ में भी है और ये बाकी जो महंगाई के इसमें सारे एक गुस्सा है लोगों में, तो उसमें एक जो है माहौल बना है और उसमें लोग जो आंदोलन में आया है। हमारा भी एक ऑल इंडिया का फेडरेशन ने ये निर्णय लिया था और ये जो ख़ास तौर के आफ्टर जो फर्स्ट फरवरी का जो बजट हुआ, वो बजट में लास्ट ईयर भी थर्टी परसेंट कट हुआ, लेकिन एक जो है इतना बड़ा एक आंदोलन हम नहीं खड़ा कर पाए, ये पूरा कि ये माहौल था कोरोना का। लेकिन अभी के बार में ये एक, एक जो है कि सारे हदें पार कर दिया महंगाई भी, तो हमने सारे जो एक बजट से पहले ही सरकार से मांग कर रहे थे एमपी लोगों को सारे मेमोरेंडम देना, ये सारा काम करते हुए, और ये बजट में कटौती भी हुआ और राज्य सरकारों का भी बजट का एक अभी टाइम है, तो उस टाइम में एक जो प्रेशर बनाने के लिए भी आंदोलन बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो उसी में यही दिल्ली में हमारी ये जो एक फरवरी के बाद में कॉल दिया, तो फिफ्थ फरवरी से हमारी यूनियन ने भी कार्य बहिष्कार कर रहे हैं। तो वो एक जो है उसके बाद में तो लोग तो सारे सड़क में है, यही बात है। तो उसमें एक माहौल बन के ही एक जो प्रेशर सरकार से बन के ही पहली बार जो है यूनियंस को चर्चा पे बुलाने का, ये जो दिल्ली में केजरीवाल सरकार आने के बाद फर्स्ट टाइम जो है एक यूनियनों को बुलाने का एक न्योता दिया है। आज शायद वार्ता हो रहा है, उसके अंदर में भी वो सरकारों का क्या रवैया है ये देखना है। बात यही है कि जो ये पूरे देश के अंदर में बुनियादी बात यही है कि इतने ज़्यादा मालन्यूट्रिशन है और इतने ज़्यादा बच्चे मर रहे हैं और कोविड काल में ये न्यूट्रिशन का और स्थिति खराब हो गया है। तो इधर में सबसे ज़्यादा ये सोशल सेक्टर में और इस स्कीमों में स्पेंडिंग होना चाहिए और ये वर्कर भी सबसे ज़्यादा शोषित और ज़्यादा वर्कलोड इनको आया है, ये जो है टॉप प्रायोरिटी सरकार का होना चाहिए। और अफसोस की बात है कि ये कोई जो नेशनल इश्यू नहीं बन रहा है। 75 लाख चिल्ड्रन छः महीने के अंदर में इंडिया में जो पैदा होते हैं, ये सब पचहत्तर लाख बच्चे मर जाते हैं एक साल में। कि कोई इमेजिन भी कर सकते हैं पचहत्तर लाख इतना बड़ा एक संख्या है और वो पचहत्तर लाख बच्चे एक साल में मरते हैं तो वो नेशनल एजेंडा में सबसे टॉप प्रायोरिटी में होना चाहिए, वो क्यों नहीं बनता है? यही हमारी बुनियादी सवाल है। और ये बुनियादी सेवाओं के ऊपर में ये बजट का, तो वो इस इश्यू पे पूरा नेशनल डिबेट होना चाहिए और तभी जाके ये तो पंद्रह सौ, साढ़े सात सौ, ऐसा कभी दो सौ, ये सारा बात ही नहीं है। अभी वो एक आंदोलन भी उस एक लेवल पे पहुंच गया है, उसमें स्टेट गवर्नमेंट्स का भी ऊपर में प्रेशर है और सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर में भी वो प्रेशर बनना चाहिए।
खट्टर का जो सरकार बोलते हैं कि जो हम लोग सबसे ज़्यादा दे रहे हैं और बाकी स्टेटों के तुलना में ये सारा, तो बात यही है कि सबसे ज़्यादा कुपोषण और सबसे ज़्यादा इवन जो फीमेल सेक्स रेशियो भी का भी सबसे बुरा हाल तो हरियाणा के अंदर है और सबसे ज़्यादा इस दौर में इम्प्रूवमेंट भी वहाँ हुआ है। ये सारे इम्प्रूवमेंट आंकड़ों में जो भी होता है, सरकार अपने खुद का पीठ थपथपाते हैं, तो वो सारे ये वर्कर्स का जो है कि ये they are subsidising ये गवर्नमेंट का स्कीम को, तो ये इश्यूज़ को है इसमें और ज़्यादा प्रेशर बनाने की ज़रूरत है।
एक आखिरी सवाल कि पिछले कई सालों से हमने देखा है कि जो trade unions हैं वो जॉइंट प्रोग्राम्स कर रहे हैं, जॉइंट मूवमेंट्स हैं और बहुत बड़े मूवमेंट्स रहे हैं, चाहे वो 2017 में महापड़ाव जो तीन दिन का हुआ है दिल्ली में, जिसमें लाखों वर्कर्स दिल्ली में आए थे देश भर से, उसकी बात हो या उसके आगे, मतलब कई सालों से trade unions ने जॉइंट प्रोग्राम्स कर रहे हैं अदर देन बीएमएस और कुछ इंडिपेंडेंट यूनियंस। तो ये जॉइंट प्रोग्राम्स करना कितना ज़रूरी है, क्योंकि वर्कर्स के राइट्स पे जिस तरीके के हमले हम देख रहे हैं, स्पेशली पिछले कुछ सालों में मोदी सरकार के टाइम में जो चेंजेस किए हैं labour laws में, तो इस पूरे माहौल में ये जॉइंट मूवमेंट्स कितना ज़रूरी है?
देखिए, एक तो है कि आप सही मुद्दा सही टाइम पे उठा के और वो जनता का मुद्दा बनना चाहिए। आज देश में ऐसा ही एक माहौल है और ये, ये जो एकता का, और ये भी नहीं कि मजदूरों का इश्यू के ही नहीं या हर सेक्टर का भी नहीं है, पूरे देश में एक मजदूर किसान एकता का भी ये नारा हम लोगों ने अभी ये जो किसान आंदोलन के टाइम में देखा है, ये एक जो लगातार प्रयास का है। citu ने तो बनाई कि एकता और संघर्ष का नारा है, संघर्ष के लिए एकता और एकता के संघर्ष से ही एकता भी बनेगा। तो ये एक जो इश्यू है, ये कोई नेताओं का या कोई लीडरों का सवाल नहीं है। जो सबका जितना ताकत आंदोलन में होगा उतना ही तो एडवांस आपका डिमांड पूरा होगा। तो उसमें एक जो लग, लो, लोगों में ही यही एक चाहत है कि एकता है, क्योंकि ये मुद्दा आधारित लड़ाइयाँ है, जैसे किसान की मुद्दा भी हो तो ये मुद्दा लोगों को इकट्ठा करते हैं, ये नहीं कि आपका कोई लीडर जाके लोगों को इकट्ठा करते हैं। अभी जनता के सामने में ये बुनियादी है, बेरोजगारी का सवाल है, ये इतना महंगाई का सवाल है, और ये सारे के टाइम में आपका जो सारी डेमोक्रेटिक राइट्स भी छीना जा रहा है, और ये बुनियादी जो सेवाएं हैं, जो हेल्थ का, फूड का, ये और एजुकेशन का, ये राइट्स के लिए जो जनता की एक मांग उभर रहे है, और उसके अंदर में सबसे बड़ा एक हिस्सा है स्कीम वर्कर्स का। उसमें एक जो एकताबद्ध लड़ाई लड़के, वो सिर्फ स्कीम वर्कर का भी बस का नहीं है ये लड़ाई जीतना, और ये सारे मजदूर आंदोलन की मेन मुद्दे में एक हो गया। 2017 में जो जो आपने जिक्र किया है, उस दिन तीन दिन का महापड़ाव किया था सारे ट्रेड यूनियन मूवमेंट में, उस दिन एक दिन पूरा स्कीम वर्कर्स का जो मोबिलाइजेशन था और एक लाख से ज़्यादा स्कीम वर्कर्स दिल्ली में इकट्ठा हुआ। और ये स्कीम वर्कर का नाम भी ट्रेड यूनियन ने कोइन किया है, जो 2012 से लेके जो citu ने स्कीम वर्कर्स का, उसमें भी एकता बनना इतना आसान बात नहीं था, क्योंकि इनको भी आपस में कंपटीशन करवा रहे थे, आशा का काम का पैसा आंगनवाड़ी को क्यों दे रहे, इस तरीके का। तो उसमें हम एकता का जो एक नारा देके सरकार की पॉलिसी के खिलाफ और सबका मांग को लेके एक मूवमेंट स्लोली बिल्डअप हुआ है। उसके चलते हुए सारे जितने भी ट्रेड यूनियन है, इंडिपेंडेंट हो, सेंट्रल ट्रेड यूनियन हो, उनका एकता की एक ज़रूरत है, तभी जाके सरकार के ऊपर ये कि एक पॉलिसी चेंज का है, ये हंड्रेड रुपीज़ टू हंड्रेड रुपीज़ का बात ही नहीं है। तो उसमें एक माहौल बनाना की ज़रूरत है और हम हमेशा यही प्रयास किया है कि उसके अंदर में कोई नेताओं का तात्पर्य नहीं है, वर्कर्स की इंटरेस्ट को लेके ही एकता की ज़रूरत है। वो नीचे से दबाव होके ही जो बहुत सारे लोग तो बिना चाहते हुए भी आंदोलन में आने को मजबूर होता है। यही बीएमएस का भी सवाल है, बीएमएस भी जो इन आंदोलन में आया था ऐसे ही एक मजबूरी में था, और जब bjp का सरकार आ गया तो वो चला गया, वो उसकी पॉलिटिकल मजबूरी है। लेकिन अभी भी ये आंदोलन को गाली देने को बीएमएस को हिम्मत नहीं हो रहा है कि ये मुद्दों के को नकारने के लिए उनको हिम्मत नहीं हो रहा है, और एक दूसरे को ताना देने के लिए भी वो हिम्मत नहीं बन रहा है, क्योंकि नीचे से एक माहौल है। और अनफॉर्चुनेटली जो पॉलिटिकल मैच्योरिटी जिनको नहीं है और जो वर्कर्स को इंटरेस्ट को आगे नहीं लगाते हैं, वही लोग जो है एक दूसरे को ताना मारते हैं। और आंदोलन की भूमिका जैसे citu जैसा लोगों को भी जो मजदूर आंदोलन का ये बड़ा माहौल यूनिटी का और आंदोलन का क्रिएट करके जो 20 करोड़ लोगों का हड़ताल, पिछले हड़ताल में जो सरकार खुद बोल रहे हैं 20 करोड़ लोग भागीदारी किया है संगठित असंगठित क्षेत्र में, उसका एक माहौल बनाया है। तो उसके अंदर में ये एकता के खिलाफ बोलना या एक दूसरे के को सबसे बड़ा दुश्मन समझना, ये बहुत बचपना ही नहीं है, ये एक किस्म की गद्दारी हो सकता है। तो इसमें हमारी ये विनती है कि वर्कर्स को हम एड्रेस करेंगे, उनकी इंटरेस्ट है, नहीं है तो कोई ट्रेड यूनियन ही नहीं बचेगा। तो उनका इंटरेस्ट को आगे लेते हुए एक यूनिटी का माहौल बना के सरकार से ही लड़ाई है, सरकार की पॉलिसी के लड़ाई है, उसको मजबूत करो। तो वो एक जो ज़रूरत को लेके ही कंपटीशन तो होता है ट्रेड यूनियनों का, ये ये है तो। लेकिन अभी आप देखिएगा इवन केरला में INTUC और citu जो वर्कर्स की इंटरेस्ट में जो लड़ाई लड़ रहे हैं, उसके अंदर स्कीम वर्कर्स का भी है, ये एक जॉइंटली लड़ाई है। वहाँ पे, वहाँ ऐसे ही माहौल अलग-अलग राज्यों में ही है कि इवन जो तमिलनाडु के अंदर में डीएमके की यूनियन एलपीएफ है, वो आने को मजबूर हो रहा है कि जॉइंट आंदोलन में और हड़ताल की तैयारी में है। इस तरीके का अलग-अलग जगह में है। बीएमएस छोड़ के बाकी सारे का एक ये इवन इंडिपेंडेंट यूनियंस दिल्ली के अंदर में अभी जो मजदूरों का हड़ताल हुआ है उसमें उसके अंदर में अलग-अलग यूनियन भी है, इंडिपेंडेंट यूनियंस भी है, छोटे यूनियन बड़े यूनियन सब मिलके। तो वो एक जो है कि ताकत बन गया है। और अभी हमारी जो ने, नेतृत्वकारी भूमिका हमारी ऑल इंडिया फेडरेशन ने लिया था, तो आंगनवाड़ी के एक जॉइंट आंदोलन ये तो नाइन्टीज़ में से शुरू हुआ है, जब हम विमल रणदीवे जो फ्रीडम फाइटर भी थे कि उनके नेतृत्व में एक दिल्ली के भी यूनियंस उसमें शामिल थे, तो एक जो बड़ा आंगनवाड़ी का जॉइंट आंदोलन हुआ। उसके बाद में जो icds ये आशा का ये सारा नया रिसेंटली बना हुआ स्कीम्स है, तो उनका भी बना के अभी हम लोगों ने ऑल इंडिया की सेंट्रल trade unions की प्लेटफॉर्म से स्कीम वर्कर्स की एक बड़ा यूनिटी बनाया हुआ है। और ये स्कीम वर्कर्स का ही दो दो हड़तालें हुई है, तो ये प्रेशर से ही फोर्टी फिफ्थ I L C का रिकमेंडेशन आया स्कीम वर्कर्स का जो रेगुलराइजेशन का आया है। It is also legally binding, सरकारें लागू नहीं कर रहे हैं। तो ये एक जो माहौल के अंदर और ज़्यादा उसको बढ़ाने की ज़रूरत है। तो ये भी नहीं, हम लोगों ने अभी ये जो बजट का भी जो बैकग्राउंड में और ये हड़ताल की बैकग्राउंड में है, ये जो वर्किंग वीमेन का ये स्कीम के ज़रिए भी हो, ऐसा भी ये एक्सप्लॉइटेशन है, तो उसका एक फोकस, ये क्लास फोकस लेके ही ये जो विमेन ये जेंडर एस्पेक्ट को ये करते हुए कि इसके अंदर में जो विमेन वर्कर्स का एक्सप्लॉइटेशन कि बाय द स्टेट इटसेल्फ की जो सरकार खुद ही कर रहे हैं उसको भी फोकस में लाके कि हम लोग ये आठ मार्च को एक वर्किंग वीमेंस एक्शन डे पे जा रहे हैं। उसमें मेन ताकत तो यही स्कीम वर्कर्स का होगा जो सबसे ज़्यादा खुद सरकार से शोषित है और सबसे ज़्यादा जनता को सेवा करने वाले हैं। तो ये एक जो है हड़ताल में भी जो वर्किंग वीमेन का भागीदारी भी बढ़ाएंगे और ये आने वाले दिनों में जो ये icds जो आंगनवाड़ी वर्कर्स और हेल्पर्स है, asha workers है, मिड डे मील वर्कर्स समेत और भी जो सरकार इसका स्कीम है उस स्कीम में जो काम करने वाले का है उनको मांग को भी, वो सिर्फ इनका राइट एज वर्कर्स ही नहीं है, जनता की जो है मांग है, वो स्कीम्स का जो सर्विस उनको मिलना है, वो दोनों ट्रेड यूनियन की हड़ताल की मांग है, उसको और एक ताकत मिलेगा। तो हम ये हड़तालें भी ज़रूर जीतेंगे, दिल्ली का भी और हरियाणा का भी, और उसके साथ में जो आने वाले दिनों में जो बड़े लड़ाई है उसके भी हमें ज़रूर जीतेंगे।
शुक्रिया सिंधु जी हमारे से बात करने के लिए। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हमारी वेबसाइट पर विज़िट करें, आपको इस तरीके की और बहुत सी स्टोरीज़ मिलेंगी। हमारे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज को लाइक करें। न्यूज़ क्लिक के साथ जुड़े रहें। शुक्रिया।